नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम babloo verma, Paper Hacker में है आपका स्वागत। तो फ्रेंड्स आज हम जो देखने वाले हैं वो हो जाता है B.Com 3rd year वालों के लिए। किसके लिए? B.Com 3rd year वालों के लिए रहने वाला है ये अपना Auditing, मतलब अंकेक्षण का ये modal paper हो जाता है। 2022 का ये modal paper है। अगर आप ये सारे के सारे क्वेश्चन देख लेते हैं, 10 से 12 क्वेश्चन है, सिर्फ 10 से 12 क्वेश्चन है, तो इतने क्वेश्चन आप देख लोगे तो एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। और इसका नोट्स जिसको चाहिए, जिसको चाहिए भाई इसका नोट्स, तो वो नोट्स कहाँ से डाउनलोड करेगा, वो मिलेगा डिस्क्रिप्शन में उसे लिंक, और वहां जाके डाउनलोड वह कर सकता है, ठीक है भाई। तो बढ़ते हैं फटाफट अपने modal paper 2022 की ओर, जो हमारे इस बार 2022 में पेपर में छपने वाले हैं क्वेश्चन पेपर। कौन-कौन से हो जाते हैं Auditing, मतलब अंकेक्षण के, ठीक है, ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं आपके लिए, यही क्वेश्चन छप रहे हैं आपके एग्जाम में, ठीक है, देखने को मिलने वाले हैं। तो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो देखने को मिलने वाला है आपके एग्जाम में, वो हो जाता है अंकेक्षण के प्रकार का संक्षेप वर्णन करो। अंकेक्षण कितने प्रकार के होते हैं, इनका आपको क्या करना है भाई, वर्णन करना है। तथा चालू अंकेक्षण तथा सामयिक अंकेक्षण का अर्थ, इनमें दोनों में अंतर भी आपसे पूछ सकता है। तो चालू अंकेक्षण तथा सामयिक अंकेक्षण का अर्थ और इसके गुण दोष भी आपको याद रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छप गया समझ लो आपके एग्जाम में ये। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो हो जाता है अंकेक्षण की परिभाषा। बात वही है, प्रकार लिखोगे तो पहले परिभाषा आप लिखनी, लिखनी पड़ेगी। तो बात करते हैं अंकेक्षण की परिभाषा लिखिएगा, इसके क्षेत्र बताइएगा, इसका उदाहरण और इसके लाभ भी बताइए, इससे क्या-क्या लाभ हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो आपके एग्जाम में छप गया वो हो जाता है अंकेक्षण कार्यक्रम क्या है। अंकेक्षण कार्यक्रम है क्या, इसके बारे में बताइएगा, इसे किस प्रकार तैयार किया जाता है, उद्देश्य, गुण और इसके दोष बता दो। Very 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 important question हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, जो अपना modal paper 2022 का रहने वाला है क्वेश्चन पेपर, वो हो जाता है आंतरिक, आंतरिक निरीक्षण क्या होता है इसके बारे में आपको बताना है। यह आंतरिक, आंतरिक अंकेक्षण से किस प्रकार भिन्न है। जो आंतरिक निरीक्षण है ये है क्या और ये किस प्रकार से आंतरिक अंकेक्षण से भिन्न है, ठीक है, ये आपसे दोनों में भिन्नता पूछी जा रही है, अंतर पूछा जा रहा है, और इसके उदाहरण, इसके उद्देश्य क्या-क्या हो जाते हैं, इनके लाभ क्या-क्या हो जाते हैं, उनकी हानियां क्या-क्या हो जाती हैं, ये आपको भाई खुल के लिख देना एग्जाम में खुलकर, ठीक है। इतने ही क्वेश्चन पढ़ के जाना है, बाकी किसी पर फोकस मत देना, वरना पढ़ते ही रह जाओगे फिर, ठीक है। इन क्वेश्चनों को पढ़ने के बाद लड़ने को तैयार हो जाना है एग्जाम में, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें लड़ने के लिए तैयार करना है, वो हो जाता है मूल्यांकन क्या है, है ना। मूल्यांकन है क्या, अंकेक्षण की दृष्टि से संपत्तियों के सत्यापन तथा मूल्यांकन की व्याख्या करो भाई।
इस क्वेश्चन को तैयार कर लेना है एग्जाम में लड़ने के लिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपोर्टेंट क्वेश्चन modal paper का हो जाता है वो हो जाता है प्रमाणन क्या है। प्रमाणन है क्या, इसके उद्देश्य महत्व की विवेचना कर दो फटाक सी में, वो भी खुल के करना है। कैसे करना है भाई, खुलकर करना है। आगे बढ़ते हैं, हेडिंग पर कुछ ज्यादा फोकस देना है, थ्योरी को खुल के लिखना है। बात करते हैं निम्न पर टिप्पणी लिखो। निम्न पर क्या लिखना है, टिप्पणी या फिर व्याख्या कीजिएगा, कुछ भी देखने को मिल सकता है। बात करते हैं फर्स्ट जो हो जाता है अंकेक्षण की नियुक्ति तथा अंकेक्षण की परिश्रमिक आपको बताना है ये है क्या, ठीक है, इस पर आपको टिप्पणी लिखना है भाई। नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट वाला कंपनी अंकेक्षण की योग्यता तथा इसके गुण बताएगा। जो कंपनी अंकेक्षण होता है उसकी योग्यताओं बताओ, उनके गुण बताओ, हेडिंग डाल डाल कर, ठीक है, खुल कर लिखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है वो हो जाता है अंकेक्षक के पद से हटाना या उसे निष्कासन किस प्रकार से किया जाता है, इस पर टिप्पणी लिख दो। बात करते हैं नेक्स्ट हो जाता है अंकेक्षण के अधिकार क्या होते हैं। तो ये सारे के सारे अंकेक्षण से एक ही क्वेश्चन है सारा के सारा कि अंकेक्षण की नियुक्ति था अंकेक्षण की परिश्रमिकी बताइएगा, अंकेक्षण जो कंपनी अंकेक्षण की योग्यता इसके गुण दोष बताइएगा, ठीक है, और अंकेक्षण को पद से हटाने या निष्कासन करने की प्रक्रिया बताइएगा, या फिर अंकेक्षक के अधिकार क्या होते हैं खुलकर लिखना है आपके लिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन modal paper का हो जाता है जो आपके एग्जाम में छप गया, वह हो जाता है एक राष्ट्रीयकृत बैंक का अंकेक्षण करते समय आप किन किन बातों को ध्यान में रखेंगे, ये आपको बताना है कि एक राष्ट्रीयकृत बैंक का अंकेक्षण कर रहे हैं उस समय आप किन किन बातों का ध्यान रखेंगे, ये आपको यहां पर खोलकर लिखना है। बात करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में छप गया है वो हो जाता है जीवन बीमा कंपनी का अंकेक्षण करते समय आप किन किन बातों को ध्यान में रखेंगे। दोनों की दोनों इंपोर्टेंट है अभी, दोनों की दोनों इंपोर्टेंट है, एक क्वेश्चन मिलने वाला है आपको, छप गया समझ लो, ठीक है, क्वेश्चन यहां से। बात करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अनुसंधान को परिभाषित कीजिए। अनुसंधान होता क्या है इसको परिभाषित करना है, इसके उद्देश्य भी लिखना है, ठीक है, उसके क्या लिखना है, उद्देश्य भी लिखना है। बात करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन modal paper का हो जाता है बहुत ही इंपॉर्टेंट, वो हो जाता है लागत अंकेक्षक क्या है। जो लागत अंकेक्षक होता है वो होता क्या है, इसकी विशेषता, गुण और इसके दोष बताइएगा, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बात करते हैं जो आखिर जो बाकी क्वेश्चन हो जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, जो modal paper का नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये धुआं उठाने वाला एग्जाम में बात करते हैं लेखा कर्म और अंकेक्षण में अंतर बताइएगा। लेखा कर्म किसे कहते हैं और अंकेक्षण में आपको अंतर बताइएगा। अंकेक्षण के कार्यपत्र क्या है, जो अंकेक्षण का कार्यपत्र होता है उसके बारे में भी आपको यहां पर बताना है। बात करते हैं नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हो जाता है पुस्तपालन और लेखा कर्म में अंतर बताइएगा। जो पुस्तपालन होता है और लेखा कर्म होता है उसमें आपको अंतर बताना है। अंतर से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हो जाता है इंपोर्टेंट क्वेश्चन, वो रहने वाला है अंकेक्षक एक रखवाली करने वाला कुत्ता है, शिकारी कुत्ता नहीं। इस कथन की आपको क्या करना है भाई, पुष्टि करना है। Very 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 important question जो आपके एग्जाम में इस बार छप गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है, त्रुटि व कपट में विभेद बताइएगा। त्रुटि व कपट में विभेद बताइएगा। अंकेक्षक नोटबुक क्या है इसके बारे में खोलकर लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जो नेक्स्ट क्वेश्चन modal paper का रहने वाला है वो जाता है रोकड़ बाही प्रमाणन करने की विधि क्या है और इसके उद्देश्य क्या है। जो रोकड़ बाही प्रमाणन होता है उसको करने की विधि बताइएगा और इसके उद्देश्य जो है खोलकर लिख देना सारे के सारे, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। बात करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना हो जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। क्वेश्चन दे रखा है मध्य अंकेक्षण। जो मध्य अंकेक्षण उसे क्या कहते हैं, मध्य अंकेक्षण है क्या, वैधानिक अंकेक्षण है क्या, और सत्यापन तथा प्रमाणन में आपको अंतर बताना है, है ना। सत्यापन और प्रमाणन में आपको क्या करना है, अंतर बता देना है साथ में। और मध्य अंकेक्षण और वैधानिक अंकेक्षण किसे कहते हैं, इनकी परिभाषा और थोड़ी सी व्याख्या कर देना हेडिंग लिखकर, ठीक है। बात करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है, ठीक है, और इनकी हेडिंग पर तो ज्यादा से ज्यादा फोकस देना आपके लिए। बात करते हैं पूंजी लाभ। पूंजी लाभ होता क्या है, अंकेक्षण तथा अनुसंधान में विभेद बताइएगा। जो अंकेक्षण व अनुसंधान है इनमें आपको क्या बताना है, विभेद बताना है। लागत अंकेक्षण क्या होता है इसके बारे में भाई खुलकर लिख देना है, ठीक है। आगे देखो भाई इसकी विशेष अंकेक्षण में अंतर, जो लागत अंकेक्षण होता है और विशेष अंकेक्षण होता है इन दोनों में बता दो भाई अंतर, और वित्तीय अंकेक्षण में भी आपको अंतर बताना। तीनों में पूछ लेगा कि लागत अंकेक्षण, विशेष अंकेक्षण और वित्तीय अंकेक्षण में आपको क्या बताना है, अंतर बताना है। तो भाई 10 से 12 क्वेश्चन आपके कंप्लीट यहां पर हो जाते हैं, ठीक है, कंप्लीट यहां पर हो जाते हैं। तो फटाफट इसके स्क्रीनशॉट ले लो और इन्हीं क्वेश्चनों को क्या करना है, लड़ने के लिए तैयार करना है ना। इन्हीं क्वेश्चनों के लिए एग्जाम में लड़ने के लिए करना है भाई तैयार, एक भी क्वेश्चन बच ना पाए, है ना, कोई भी हमसे बच ना पाए, बिल्कुल। तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन यहां से बाहर तो आपको देखने को मिलने वाला है नहीं, ठीक है। तो वीडियो को क्या कर देना है भाई, वीडियो को कर देना है लाइक और चैनल को कर देना है सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर देना है तोड़फोड़, ठीक है, जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पे आके पहुंचे, ठीक है। तो फ्रेंड्स लाइक करो, शेयर करो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। तो जय हिंद, जय भारत सभी के लिए।